कहते हैं ना कि मटेरियल china वाले आपको देने वाले नहीं हैं ऐसे। 99% जो प्रोडक्ट हैं business के, जैसे आप मिसाइल्स खरीदना चाहते हैं, बॉम्ब खरीदना चाहते हैं, जो प्राइस उन्होंने दिया है उसके बाद आपको india में कितना मिलने वाला है। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, क्यू एंड ए सीरीज़ हमने चलाई है और इस सीरीज़ में लोग हमसे पूछते हैं अपने सवाल, और जो सवाल वो पूछते हैं उसको सिलेक्ट करके हमारी टीम मुझे देती है और मैं उस विषय पर वीडियो बनाता हूँ, है ना। आज बहुत सारे लोगों ने जो हमसे क्वेश्चन किया है वो क्वेश्चन एक बिल्कुल डिफरेंट है कि सर import export पे रिलेटेड बहुत सारी Videos हैं, लेकिन आज हमें स्पेशली ये बताएं कि हम business में import कैसे करें और वो भी china से import कैसे करें, और import करने के बाद कैसे उसका डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क अपने भारतवर्ष में फैलाएं, और हमें उस मटेरियल को export नहीं करना, सिर्फ हम import करना चाहते हैं, उसमें क्या क्या सावधानी बरतनी है और कैसे ये काम करना है, ये आप हमें बता दें। तो इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं, how to start import from China. आप china से import कैसे करें। दोस्तों, कहते हैं ना कि किसी भी देश से अगर आप import या Export business करना चाहते हैं तो हमारे देश में वहाँ के नियम नहीं चलते और वहाँ के देश में हमारे नियम नहीं चलते। तो ये नियम चलते कैसे हैं? ये होते हैं import export ट्रेड एग्रीमेंट के ज़रिए। दो देशों के बीच में जो एग्रीमेंट होता है ना, उसके आधार पर निर्धारित होता है कि import export कैसे होगा। तो आज हम बात करते हैं, अगर आप china से import करना चाहते हैं तो क्या स्टेप्स उसके होने चाहिए। एक बात ध्यान रखिए, कहते हैं ना कि माल बेचना बहुत मुश्किल है कि आपको बायर ढूंढना पड़ेगा तब जाके आपका मटेरियल बिकेगा, और import करना बहुत आसान है, खरीदना बहुत आसान है, पेमेंट दो और मटेरियल खरीदो। फ्रेंड, जितना आसान आपको export लग रहा है ना, उतना आसान import नहीं होता। Import में भी बहुत सारी सावधानियां हमें बरतनी होती हैं। अब import करने का मतलब ये नहीं है कि आपने सोचा कि चलो भाई ठीक है china चलते हैं, फैक्ट्रीज़ को विजिट करते हैं या डीलर्स से मिलते हैं या सप्लायर से मिलते हैं, मटेरियल देखते हैं, उनको पेमेंट देंगे और मटेरियल ले आएंगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। जिस तरह से export होता है वैसे ही import होता है। आप कभी भी अपने पर्सनल नाम से चीज़ें वहाँ पर ख़रीद नहीं सकते और ख़रीद कर import नहीं कर सकते। तो तरीका क्या होगा? सबसे पहला स्टेप है मेक अ business आइडेंटिटी। सबसे पहले आपकी एक business आइडेंटिटी होनी चाहिए। आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदना या बेचना चाहते हैं, import export business में आइडेंटिटी होना बहुत ज़रूरी है। ये आइडेंटिटी business के किसी भी प्रारूप पर हो सकती है, जैसे आपकी प्रोप्राइटरशिप फर्म हो सकती है अगर आप अकेले हैं, दो या दो से अधिक लोग हैं तो पार्टनरशिप कर सकते हैं, ओपीसी वन पर्सन कंपनी भी आप बना सकते हैं, एलएलपी लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप आप कर सकते हैं, आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बना सकते हैं, और अगर business का प्रारूप बहुत बड़ा करना है तो आप एक लिमिटेड कंपनी भी फॉर्म कर सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि business को आप किस लेवल पर करना चाहते हैं। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट बात है, गेट जीएसटी नंबर। देखिए, import export करने के लिए और डोमेस्टिक ट्रेड करने के लिए भी जीएसटी नंबर एक अनिवार्य नंबर है। उसके बाद में आप ओपन करें आपका करंट अकाउंट एक ऐसे बैंक में जहां पर एग्जिम की फैसिलिटी हो।
एग्जिम फैसिलिटी हो। अब ये क्या होती है इसके बारे में import export से रिलेटेड मैंने वीडियो दिया है, डॉक्यूमेंटेशन, प्रोसेस, सिस्टम, मेथड क्या है, वो सारा एक्सप्लेनेशन वहाँ दिया हुआ है, वहाँ जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। इसकी डिटेल हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल देंगे। नेक्स्ट क्या है, get the membership of EPCI, export promotion council of India. Bharat सरकार ने export को प्रमोट करने के लिए, import को प्रमोट करने के लिए बहुत अधिक फैसिलिटीज़ business ओनर को दी हुई हैं। Export promotion council of India की मेंबरशिप लें, जिसमें आपको मिलेगा RCMC, registration cum membership certificate. उसके बाद ये तो होगी डॉक्यूमेंटेशन, और डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड वीडियो आपको और भी मिल जाएगी मेरे चैनल पर। अब बात है जब आप किसी प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं, import करना चाहते हैं। फ्रेंड्स, जो लोग पहली बार प्रोडक्ट को import करते हैं ना, तो उन एक्सपोर्टर्स को, मतलब उन चाइनीज़ को भी पता होता है कि ये लोग फ्रेशर हैं, और कई बार वो ऐसा रेट आपको दे देते हैं जहां पर india में लाने के बाद वो मटेरियल बेचना मुश्किल हो जाता है। इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है रिसर्च अबाउट प्रोडक्ट। सबसे पहले प्रोडक्ट से रिलेटेड आपकी लोकल मार्केट में जहां आप डिस्ट्रीब्यूशन करना चाहते हैं, जिस एरिया में आप सेल करना चाहते हैं, जिस तरह के प्रोडक्ट की क्वालिटी आप बेचना चाहते हैं, उसके बारे में रिसर्च जरूर करना। रिसर्च में क्या करना होगा, सबसे पहले उस प्रोडक्ट की मार्केट में कितनी डिमांड है, उसका प्राइस क्या है और कितनी क्वांटिटी वहाँ पर बेची जा सकती है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। जब आप प्रोडक्ट की पूरी रिसर्च कर लें तो रिसर्च के साथ साथ आपको कुछ और बातें भी ध्यान देनी होगी कि आपके प्रोडक्ट किस कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं। अब कैटेगरी का मतलब क्या है, देखिए हर प्रोडक्ट की ना एक कैटेगरी होती है। एक तो ये जनरल कैटेगरी, जनरल कैटेगरी का मतलब कोई भी प्रोडक्ट जनरली जिसको खरीदने या बेचने के लिए कोई पाबंदी नहीं है। 99% जो प्रोडक्ट हैं business के वो जनरल कैटेगरी में आते हैं। कुछ एक प्रोडक्ट होते हैं रिस्ट्रिक्टेड, जिनके लिए एक स्पेशल अथॉरिटी या लाइसेंस चाहिए होता है। जैसे आप ड्रग्स लेना, ड्रग्स खरीदना चाहते हैं, दवाइयाँ खरीदना चाहते हैं, किसी तरह के केमिकल्स खरीदना चाहते हैं, किसी तरह के ऐसे प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं जिसके लिए आपको स्पेशल लाइसेंस चाहिए होगा, तो वहाँ पर आपको लाइसेंसिंग के लिए अप्लाई ज़रूर करना चाहिए। और कुछ कैटेगरीज है प्रोहिबिटेड, मतलब वो बिल्कुल उन पर पाबंदी है कि इस तरह के प्रोडक्ट आप नहीं खरीद सकते, ये खरीदने का अधिकार केवल सरकार को है। जैसे आप मिसाइल्स खरीदना चाहते हैं, बॉम्ब खरीदना चाहते हैं, न्यूक्लियर पावर से रिलेटेड चीज़ें खरीदना चाहते हैं, तो ये प्रोहिबिटेड है, ये आप नहीं खरीद सकते। इसीलिए बात करते हैं केवल जर्नल और रिस्ट्रिक्टेड की। ज़्यादातर चीज़ें जो ट्रेड में आती हैं, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स हो गए, क्लोथिंग हो गई, गारमेंट्स हो गए, टॉयज़ हो गए, ये बहुत सारे business जो आप देख रहे हैं वो ज़्यादातर जनरल कैटेगरी में आते हैं। सर्च सप्लायर ऑनलाइन, मैंने कहा था ना कि घर बैठे china से मटेरियल कैसे मंगवाएं, तो उसका ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सप्लायर्स को सर्च करें। जो सप्लायर्स हैं या मैन्युफैक्चरर्स हैं वो आपको कहाँ मिल सकते हैं, जैसे alibaba साइट है, मेड इन china साइट है, या आप गूगल पर सर्च करके भी सप्लायर की डायरेक्ट वेबसाइट देख सकते हैं। वेबसाइट देखने के बाद उनके प्रोडक्ट से रिलेटेड जो भी मटेरियल आपको चाहिए, उनकी क्वांटिटी कितनी चाहिए, उसका एक्सपेक्टेड क्वालिटी क्या चाहिए, वो सारी आप मेल के माध्यम से उनको भेजें, या आप वहाँ पर कॉल करके भी बात कर सकते हैं। उसके बाद में आप उनसे सैंपल मंगवाएं।
Get the samples. Samples के लिए साथ में आप उसकी प्राइस लिस्ट मंगवाएं और कैलकुलेट करें उस मटेरियल की कॉस्ट, जो प्राइस उन्होंने दिया है उसके बाद आपको india में कितना मिलने वाला है। आइए मैं इसको एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ आपको। मान लीजिए आप एक वॉच लेना चाहते हैं, आपको वॉच, आपको लगता है एक इलेक्ट्रॉनिक चीज़ है, वॉच मैं खरीद लेता हूँ और यहाँ पर पूरा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क बनाऊंगा। आपको china में कहते हैं कि वो वॉच आपको नाइन्टी रुपये की china से मिलेगी। आपको देखना है india में उसका सेलिंग प्राइस क्या है होलसेल का। मान लीजिए india में उसका सेलिंग प्राइस है एक सौ, एक सौ पचास रुपये, तो आपको लग रहा होगा यहाँ तो प्रॉफिट साठ रुपये है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये उसका china का प्राइस है। फिर वहाँ पर आ गई कस्टम ड्यूटी, फॉर एग्जांपल मान लेते हैं टेन परसेंट आपकी कस्टम ड्यूटी है, तो नब्बे रुपये का दस परसेंट निन्यानवे रुपये हो गया। फिर मान लीजिए उसका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट मिला के आपको लगने वाला है लगभग ग्यारह रुपये, तो आपका ये हो गया एक सौ दस आपकी कॉस्ट हो गई, और आपको बेचना कितना है एक सौ साठ में। इसके बाद यहाँ पर आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट लग गई मान लो पाँच रुपये, तो एक सौ पंद्रह रुपये का मटेरियल आपको मिल रहा है जो आपको एक सौ साठ में बेचना है। अब आप कैलकुलेट करेंगे आपका प्रॉफिट क्या होगा। तो यहाँ पर आपको क्या देखना है, प्रोडक्ट का प्राइस क्या है, कस्टम ड्यूटीज़ क्या है, import export ड्यूटी क्या है, import ड्यूटी क्या है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट क्या है, कहाँ तक, आपके वेयर हाउस तक जब माल आ जाएगा, और माल आने के बाद जो आपका डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट है वो भी उसमें आप जोड़ लेंगे, तब आपको एक्चुअल सेलिंग प्राइस मिलेगा। कई बार लोग मटेरियल Import कर लेते हैं, रेट को, रेट का डिफरेंशिएशन समझते नहीं है, कॉस्ट को समझते नहीं है, जिसकी वजह से वो जब मटेरियल मार्केट में बेचने जाते हैं तो वो बिकता नहीं है। क्यों? क्योंकि कॉम्पिटेटिव प्राइस नहीं होता। और जब इंपोर्टेड मटेरियल की बात करते हैं तो कॉम्पिटेटिव प्राइस होना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए प्राइस से रिलेटेड बहुत सारी रिसर्च आपको करनी होगी। उसके बाद कहते हैं ना कि मटेरियल china वाले आपको देने वाले नहीं हैं ऐसे। आप सोचो आपको उधार माल मिल जाएगा, संभव ही नहीं है। आपको क्या करना पड़ेगा, गिव एडवांस पेमेंट। अब एडवांस पेमेंट आप दे दें, लेकिन इस बात की विश्वसनीयता क्या होगी कि वो व्यक्ति आपको मटेरियल सप्लाई देगा, तो आप बैंक गारंटी के थ्रू दे सकते हैं। इसको आप कर सकते हैं बैंक गारंटी के थ्रू, मतलब आप बैंक से गारंटी कर देंगे कि आप मटेरियल मुझे सप्लाई देंगे तो आपको पेमेंट बैंक से मिलेगी। या एलसी, एलसी मतलब लेटर ऑफ क्रेडिट, क्या आपने जो मटेरियल लिया है उसमें बैंक आपको अश्योर कर रहा है कि भाई इतनी पेमेंट आपको इतने दिनों के अंदर मिल जाएगी। उसके बाद गेट क्वालिटी इंस्पेक्शन। अभी china से मटेरियल जब लेते हैं ना तो यहाँ क्वालिटी इंस्पेक्शन कराना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मान लीजिए वहाँ पर प्रोडक्ट की कैटेगरी है A standard, B standard, C और डी। आपने बी स्टैंडर्ड का मटेरियल बुक किया है तो वो आपको कहीं ऐसा ना हो कि सी, डी या इससे भी लो ग्रेड का मटेरियल सप्लाई कर दे। उसके लिए ज़रूरत क्या होगी, जो सैंपल आपने लिया है उस सैंपल के अकॉर्डिंग आपको इंस्पेक्शन कराना पड़ेगा एक क्वालिटी का, ताकि आपका मटेरियल वही है जो सैंपल आपके पास आया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है फ्रेंड्स। जब लोग स्टार्टिंग में china से Import करते हैं तो सैंपल हम कुछ देखते हैं, मटेरियल कुछ और निकलता है, क्वालिटी में बहुत ज़्यादा डिफरेंशिएशन हो जाता है, जिसकी वजह से आपको लॉस होने की संभावना होती है। और कई बार तो स्टॉक ही डेड हो जाता है, बिकता ही नहीं है मटेरियल।
तो क्वालिटी इंस्पेक्शन, उसके बाद स्टैंडर्ड सर्टिफिकेट कि आपने जो मटेरियल लिया है वो किस स्टैंडर्ड का है, उसका quality inspection certificate and standard certificate अगर आप लेते हैं तो आपकी क्वालिटी उससे मैच करेगी। इसका मतलब एक तरह से आपको अश्योरेंस हो गया कि अब वही सैंपल जो आपने ऑर्डर किया था वही मटेरियल आपको मिलने वाला है, ताकि आपके साथ चीटिंग ना हो सके। ठीक है, उसके बाद गेट मटेरियल, आप अपना मटेरियल लें, कस्टम ड्यूटी पे करें, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट पे करें, कस्टम हाउस एजेंट जो होता है उसका कमीशन पे करें या उसकी फ़ी जो है वो पे करें, और मटेरियल अपने गोडाउन में मंगाने के बाद start your business of distribution. अब आप अपना business डिस्ट्रीब्यूशन का शुरू करें। अब यहाँ इंपॉर्टेंट बात क्या है कि आप पूछेंगे कि सर डिस्ट्रीब्यूशन कैसे करें, तो इससे रिलेटेड business के अलग अलग फॉर्मेट हैं। फ्रेंड्स, हर business फॉर्मेट को लेकर मैंने इस चैनल पर वीडियो दिए हुए हैं। आपसे रिक्वेस्ट है उन वीडियोस को स्टडी करें, जैसे डॉक्यूमेंटेशन एंड प्रोसेस क्या होता है, how to find out international buyer कैसे देखते हैं, डोमेस्टिक बायर कैसे देखते हैं, या आप आ, अपने क्लाइंट को फॉलो अप कैसे करें, क्लाइंट को सर्च कैसे करें, क्लाइंट की कैटेगरी क्या होती है। तो business से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोज़ यहाँ पर हैं। आप इस वीडियो को पूरा देखने के बाद बाकी चीज़ों को ज़रूर इस चैनल पर सर्च करें जो आपको आपके business में हेल्पफुल होगी, आपके सेल्स नेटवर्क को डेवलप करने में, आपके फ्रेंचाइजी नेटवर्क को डेवलप करने में, आपके डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को डेवलप करने में, आपकी सेल्स को बढ़ाने में, आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी में बहुत सारी वीडियोज़ आपको मिलने वाली हैं। उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि business का अपडेटेड वीडियो सबसे पहले आपके पास आए। फ्रेंड्स, मेरे जीवन का उद्देश्य कि भारत के हर घर से एक सफल और प्रोफेशनल बिजनेसमैन तैयार हो सके, इसीलिए मैं अपने business टाइम से एक्स्ट्रा टाइम आप लोगों के लिए निकालता हूँ, ये वीडियोस बनाता हूँ। ये कोई बुक बेस्ड कंटेंट नहीं है कि मैं यहाँ पर बुक देख रहा हूँ और कंटेंट लिख रहा हूँ और वही आपको समझा रहा हूँ। वही चीज़ जो अपने business में इंप्लीमेंट करता हूँ वही कंटेंट मैं आपके लिए लेकर आता हूँ। इसीलिए ये बहुत वैल्यूएबल आपके लिए हो सकता है, ज़रूरत है तो इस पर अमल करने की। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।